नमस्कार दोस्तों, Quality Hub India के इस प्रोग्राम में मैं आर्यन विश्वकर्मा आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस प्रोग्राम में हम different types of cutting fluids जो कि टिपिकली machining Operation में हम इस्तेमाल करते हैं, हम उसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, मेटल कटिंग process में हम डिफरेंट तरह के Cutting fluids का इस्तेमाल करते हैं और इनके जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ और फंक्शन जो होते हैं जिनके वजह से हम इनको इस्तेमाल करते हैं, इसके लिए हमने अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है और मॉड्यूल जो है अवेलेबल है, आप उसको यूट्यूब में चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम जानेंगे कि कितने तरह के Cutting fluids का हम इस्तेमाल करते हैं मेटल कटिंग process में। तो दोस्तों, अगर हम लोग ब्रॉड लेवल में कैटेगराइज करें तो टिपिकली चार तरह के Cutting fluids का हम इस्तेमाल करते हैं मेटल कटिंग process में, जो कि हो जाएंगे लिक्विड्स, सेमी सॉलिड्स, गैसियस और एरोसोल्स। आइए जरा इन सारे टाइप्स को हम एक एक करके समझते हैं। तो दोस्तों, पहला जो हमारा टाइप हो गया वो हो गया लिक्विड। तो जहां तक लिक्विड Cutting fluids की हम बात करते हैं तो लिक्विड Cutting fluids को हम फर्दर तीन कैटेगरी में और डिवाइड कर सकते हैं। इसमें आते हैं mineral type, semi synthetic type और सिंथेटिक टाइप। तो इसमें जो सेमी सिंथेटिक और सिंथेटिक टाइप के जो Cutting fluids होते हैं, ये बेसिकली Cutting fluids होते हैं जो कि दो प्रॉपर्टीज़ को कंबाइन करते हैं, यानी कि इसमें हम ऑयल और वाटर का दोनों के बेस्ट प्रॉपर्टी को हम कंबाइन करने की कोशिश करते हैं। तो अगर हम इन प्रॉपर्टीज़ की अगर बात करते हैं तो इसमें मेन प्रॉपर्टीज़ क्या हो जाएगी? मेन प्रॉपर्टी हो जाएगी रस्ट प्रिवेंशन, और इसके अलावा जो वाटर होती है उसके हार्डनेस के प्रति रेजिस्टेंस, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है, जिसमें कि पीएच स्टेबिलिटी करीबन 9 से 10 के आसपास को मेंटेन करना एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होता है। इसके अलावा ability to work with metal और, uh, रेजिस्टेंस टू थर्मल ब्रेकडाउन और इन्वायरमेंटल फ्रेंडली होना बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होता है। दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं कि वाटर जो होता है इसकी काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी होती है, ये गुड कंडक्टर ऑफ हीट है, लेकिन इसे कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं, जैसे कि बहुत जल्दी बॉयल कर जाता है और इसके अलावा मटेरियल को रस्टी होने के चांसेस में बने रहते हैं और lubrication की जो लेवल की रिक्वायरमेंट रहती है उस लेवल की lubrication वाटर से नहीं मिलती है। इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि जब हम वाटर का इस्तेमाल कर रहे हो आज एक Cutting Fluid के तौर पे, तो उसमें हम दूसरे तरह के ऑयल्स या दूसरे तरह के हम केमिकल्स का हम कॉम्बिनेशन करते हैं ताकि हम प्रॉपर्टी को इन्हांस कर पाएँ। दूसरा हमारा जो टाइप हो गया दोस्तों, ये हो गया सेमी सॉलिड Cutting Fluid. तो सेमी सॉलिड Cutting Fluid दोस्तों ये बेसिकली, अ, एक तरह के जेल या पेस्ट के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं और इसका जो एप्लीकेशन होता है, हमारे काफ़ी सारे ऑपरेशंस होते हैं, जैसे कि ड्रिलिंग हो गया, बोरिंग हो गया या टैपिंग ऑपरेशन हो गया। इसमें हम लोग इस तरह के सेमी सॉलिड Cutting Fluid का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि लिक्विड Cutting Fluid का यहाँ पर इस्तेमाल करना थोड़ा मुश्किल होता है। हालांकि जो सेमी सॉलिड Cutting Fluid होता है ये थोड़ा सा कॉस्टली होता है कंपेयर टू लिक्विड, लेकिन इसका एप्लीकेशन भी थोड़ा सा कम होता है और एक्सपेंसिव तो होता ही है, लेकिन इसका एप्लीकेशन काफ़ी कम होता है, इसलिए खपत काफ़ी कम होती है इसकी, और इसमें कंटिन्यूस सप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ती है। दोस्तों हमारा थर्ड जो टाइप हो गया Cutting Fluid का, ये हो गया गैसियस। और जब हम गैसियस Cutting Fluid की अगर बात करते हैं दोस्तों, तो इसमें कंप्रेस्ड एयर जो होता है सबसे बेस्ट माना जाता है और सबसे चीपेस्ट माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर हम एटमॉस्फेरिक एयर का डायरेक्टली इस्तेमाल करते हैं एज ए Cutting Fluid. और काफ़ी बार क्या होता है, हम कंप्रेस्ड एयर के साथ में किसी तरह के लिक्विड का भी हम इस्तेमाल करते हैं जो कि एक तरह का मिस्ट या फॉग क्रिएट करता है और इससे हमारा Cutting Fluid का काम बनता है। अब एक कंप्रेस्ड एयर का इस्तेमाल करने से क्या होता है, जो ऑपरेशन के दौरान, जैसे फॉर example अगर हम ड्रिलिंग कर रहे हैं तो उसके दौरान में जो चिप्स निकलती है तो चिप्स को ब्लो अवे करके हटा देता है, यानी कि वो क्लियर हो जाते हैं। और इसके अलावा जो एयर होता है इसका गुड थर्मल कंडक्टिविटी होती है। और हमारा जो fourth type of cutting fluid हो गया दोस्तों, ये हो गया एरोजोल्स। और आपने एरोजोल्स देखे होंगे, काफ़ी तरह के हम स्प्रे का इस्तेमाल करते हैं, घरों में भी इस्तेमाल करते हैं, जिसमें कि, अ, कंप्रेस्ड एयर और कुछ लिक्विड का, अ, मिक्सचर रहता है। तो उसी तरह का जो मिक्सचर जो होता है मेटल कटिंग ऑपरेशन के दौरान भी इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें कि स्मॉल ड्रॉपलेट्स ऑफ, अ, किसी लिक्विड का हम इस्तेमाल करते हैं और वो Cutting Fluid के तौर पे काम करता है। इसका इस्तेमाल हम लोग वहाँ करते हैं जहाँ पर सिर्फ Cutting Fluid का इस्तेमाल करना पॉसिबल नहीं होता है। हालाँकि यहाँ पर एक नेगेटिव पॉइंट ये होता है कि जब हम एरोसोल का इस्तेमाल कर रहे हो एज ए Cutting Fluid, अब चूंकि ये मिस्ट के तौर पर इस्तेमाल होता है तो ये, अ, एटमॉस्फेयर में ये उड़ता रहता है और जो ऑपरेटर वहाँ पर काम कर रहा हो उसके हेल्थ के लिए एडवर्स इफेक्ट डाल सकता है। तो इसके लिए प्रॉपर सेफ्टी और प्रॉपर वेंटिलेशन की ज़रूरत पड़ती है जहाँ पर हम एरोसोल को एज ए Cutting Fluid हम इस्तेमाल कर रहे हो। तो दोस्तों ये चार तरह के ब्रॉड लेवल में Cutting Fluids हो गए जो कि हमने देखा, यानी कि लिक्विड, सेमी लिक्विड्स और गैसियस और एरोजोल्स। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों इस मॉड्यूल से आपको कुछ सीखने के लिए मिला होगा। तो दोस्तों अगर आपने वीडियो को पसंद किया तो इसे लाइक करना ना भूलें और इसका लिंक अपने दोस्तों और कलीग के साथ में जरूर शेयर करें ताकि उनको भी कुछ सीखने का और हमसे जुड़ने का मौका मिले। और हाँ दोस्तों, अपने कैरियर को नई ऊंचाई में लेके जाने के लिए हमारे online training cum certification programme का बेनिफिट जरूर उठाएं। आप हमारे वेबसाइट www.qualityhubindia.com को विजिट कर सकते हैं और वहां पर हमारे कोर्सेज को आप चेक कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं। आपको अगर मेरे द्वारा लिखी गई किताब को अगर बाय करना है तो आप हमारे वेबसाइट में जाके पब्लिकेशन सेक्शन में जाके आप वहाँ पर हमारे बुक को आप चेक कर सकते हैं और वहाँ पर बाय कर सकते हैं। लिंक आपको मिल जाएगा। आप अगर चाहें तो डायरेक्टली हमारा पोर्टल जो है courses dot Quality Hub India dot com, आप वहाँ पर विजिट कर सकते हैं और वहाँ पर जाके आप हमारे कोर्सेज को बाय कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप किसी तरह का Consultancy चाहते हैं जो हमसे पर्टेनिंग है, चाहे सिस्टम इंप्लीमेंटेशन करना हो, लीन मैन्युफैक्चरिंग, Six Sigma या ऑपरेशनल एक्सीलेंस, Business Excellence का प्रोग्राम रन करना हो, या कोई प्रोजेक्ट रन करना हो, या अपने कंपनी में आपको फाइव एस काइजन या क्वालिटी सर्कल का प्रोग्राम रन करना हो, या किसी तरह का एम्प्लॉय एंगेजमेंट का प्रोग्राम रन करना हो, तो उसके लिए भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स स्क्रीन पर मिल जाएगा, आप हमें कॉल कर सकते हैं, मेल ड्रॉप कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों हमारे ऑनलाइन कोर्सेज के ईयरली पैकेजेस अवेलेबल हैं। आप कंपनी के तौर पे आप हमारे ईयरली पैकेजेस को बाय कर सकते हैं, जिसमें आपको काफ़ी सारा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो हमारे साथ बने रहने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।